Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको YouTube channel Finyoedge पे। RELIANCE COMMUNICATION का रिजल्ट आ चुका है। RELIANCE COMMUNICATION का जो एक फाइनेंशियल रिजल्ट होता है वो अभी डिक्लेयर किया गया है। आप यहाँ पे थोड़ा इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं RELIANCE COMMUNICATION के शेयर को लेके, जो कि 52 वीक का जो हाई प्राइस था उससे 49.50% के आसपास ये डाउन चल रहा है शेयर का प्राइस, जो अभी 2.55 का शेयर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो RELIANCE COMMUNICATION के शेयर में दोस्तों हम लोग को पता है कि जब भी कुछ अपडेट्स आते हैं तो अपर सर्किट लग जाता है। तो अगर आप देखते हैं एक दिन में स्टॉक में जो एक थोड़ा बहुत बोल सकते हैं कि तेज़ी देखने को मिला था, और स्टॉक का प्राइस यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि 2% के आसपास तेज़ी दिखाया था। तो यहाँ पे थोड़ा स्टॉक के बारे में देख लेते हैं, उसके बाद RELIANCE COMMUNICATION को लेके और भी जो डिटेल्स है वो हम लोग यहाँ पे शेयर करेंगे। ड्यूरेबिलिटी देख सकते हैं 100 है आउट ऑफ 35, अब माफ कीजिए 35 है आउट ऑफ 100, वैल्यूएशन 24.3 है आउट ऑफ 100 एंड मोमेंटम 38.4 है आउट ऑफ 100। तो RELIANCE COMMUNICATION का जो मोमेंटम, मतलब मोमेंटम जो होता है वो एक बायर डिमांड होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मोमेंटम कुछ खास नहीं है अभी फिलहाल, मतलब जो भी बायर यहाँ पे है RELIANCE COMMUNICATION का, बहुत ही कम ऐसे रहेंगे जो फ्रेश अभी RELIANCE COMMUNICATION में बाई कर रहे हैं। ऐसा शायद से बहुत ही कम बायर रहेगा जो RELIANCE COMMUNICATION में अभी बाई कर रहा है। जिन लोगों ने बाई किया है तो बहुत जन ने हो सकता है कि पहले ज़्यादा प्राइस में शेयर लेके रखा है और अभी यहाँ पे थोड़ा बहुत खरीदारी कर रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों रिजल्ट आ चुका है अभी RELIANCE COMMUNICATION का, उसके बारे में थोड़ा देखते हैं हम लोग डिटेल में, उसके बाद इसको लेकर और भी अपडेट है वो भी शेयर करेंगे। तो आप देख सकते हैं टोटल रेवेन्यू जो है कंपनी का मार्च 2022 का माइनस में है 30.4% का माइनस में यहाँ पे देखने को मिल रहा है ये रेवेन्यू। और ये जो हम लोग देख रहे हैं कंसोलिडेट रिजल्ट देख रहे हैं कंपनी का। उसके बाद ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस जो है यहाँ पे देख सकते हैं जो कि माइनस में है 7.77% का माइनस में अभी देखने को मिल रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 433.3% माइनस में है, मतलब कंपनी में ऐसा RELIANCE COMMUNICATION में ऐसा कुछ भी नहीं है जहाँ पे जो है एक अच्छा खासा यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिले कंपनी के रिजल्ट में। एंड EBITD की बात करेंगे दोस्तों तो उसमें भी जो है लगभग 1660 करोड़ जो है माइनस में, वो देखेंगे तो 12.3% जो है माइनस में है ये। उसके बाद बात करेंगे जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट में भी जो है लगभग 12% का गिरावट बनता हुआ दिखा है, 12% जो है नेट प्रॉफिट भी गिरावट दिखाया है। तो हर एक इसमें देखेंगे तो कंसोलिडेटेड जो रिपोर्ट है या फिर कंसोलिडेटेड जो रिजल्ट आया है कुछ खास नहीं है, और ऐसा ही शायद से लग रहा था कि कुछ रिजल्ट जो है खास RELIANCE COMMUNICATION के इसमें नहीं आ सकता है। अभी यहाँ पे स्टैंड अलोन का थोड़ा देख लेते हैं हम लोग, स्टैंड अलोन का जो रिजल्ट का अपडेट है उसको वो भी थोड़ा यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं टोटल इनकम जो है कंपनी का यहाँ पे माइनस में है 20.6%, 81 करोड़ ये माइनस में है, जो कि माफ कीजिए, जो कि 81 करोड़ है। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस 4.4% यहाँ पे थोड़ा आप में दिख रहा है, स्टैंड अलोन है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस बढ़ गया है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्वार्टरली जो है वो है 216.7% माइनस में है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट दोस्तों बहुत ज़्यादा माइनस में यहाँ पे देखने को मिल रहा है, मतलब कुछ खास यहाँ पे नहीं हुआ है कंपनी का रिलायंस कम्युनिकेशन का। ईबीआईटीडीए की बात करेंगे क्वार्टरली, वो भी 16.6% माइनस में है। एंड नेट प्रॉफिट की बात करते हैं स्टैंड अलोन, वो भी 16.1% जो है माइनस में है। तो कुछ भी ऐसा खास नहीं है रिलायंस कम्युनिकेशन के कंपनी में या फिर रिलायंस कम्युनिकेशन के शेयर में, जिसके चलते आप रिलायंस कम्युनिकेशन में अभी फ्रेश बाई कर सकते हैं। फ्रेश बाई तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए अभी जैसे चल रहा है, जैसे कि हम लोगों ने पहले ही बताया, अगर आप फ्रेश बाई भी करते हैं दोस्तों तो 15-20 पैसे के आसपास जो एक टारगेट प्राइस रख के चल सकते हैं, ज़्यादा यहाँ पे फिलहाल नहीं करना चाहिए। और एक छोटा मोटा अमाउंट जो है अगर आप जो है यहाँ पे खरीदारी करना चाहते हैं तो छोटा मोटा अमाउंट ही लगाना चाहिए। तो इसके बाद अभी जो है यहाँ पे रिलायंस कम्युनिकेशन को लेकर और डिटेल में या फिर रिलायंस कम्युनिकेशन का जो शेयर है उसको लेकर डिटेल में अभी यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, ताकि अगर आपके पास शेयर है या फिर अगर आप रिलायंस कम्युनिकेशन का शेयर खरीदना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ दिन से स्टॉक में क्या चल रहा है। ये एनएसई एंड बीएसई दोनों मिला के हम लोग देख रहे हैं शेयर का जो डिलीवरी परसेंटेज है, डिलीवरी परसेंटेज में आप देख सकते हैं बीच में जो है 39.1% पहुंच गया था, उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके इसमें ग्रोथ देखने को मिला है, 64.2% हुआ, फिर 69.2% और दो तीन दिन से जो यहाँ पे 100% डिलीवरी हो रहा है शेयर में, 100% डिलीवरी हो रहा है। स्टॉक के प्राइस में जो चेंज हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ पे 1.9% के आसपास ग्रोथ देखने को मिला। उसके बाद जो है चार सेशन में, चार ट्रेडिंग सेशन में इसने गिरावट दिखा है 1.9%, 1.9%, 1.9%, फिर 2% और एक दिन में जो यहाँ पे एक बार थोड़ा तेजी देखने को मिला है 2% के आसपास। अभी यहाँ पे थोड़ा और हम लोग डिटेल में देखते हैं शेयर का जो डेटा है, देख सकते हैं यहाँ पे जो है ड्रॉप इन डिलीवरी, डिलीवरी का जो हम लोग देखा है, मतलब यहाँ पे जो है गिरावट बना था शेयर का जो डिलीवरी है, ये आप ध्यान रखिए, ये जो है एनएससी एंड बीएसई दोनों मिला के देख रहे हैं। राइजिंग डिलीवरी, डिलीवरी में थोड़ा ग्रोथ देखने को मिला था, फिर भी शेयर के प्राइस में कुछ ग्रोथ नहीं हुआ था। जंप इन डिलीवरी, डिलीवरी में जो है शेयर का जो डिलीवरी है उसमें थोड़ा ग्रोथ देखने को मिला था, फिर भी शेयर में कुछ जो है तेजी देखने को नहीं मिला था। एंड उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट डे को, नेक्स्ट डे को भी जंप इन डिलीवरी, शेयर का जो डिलीवरी परसेंटेज है उसमें थोड़ा ग्रोथ देखने को मिला है, शेयर के प्राइस में कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ था जो कि माइनस में था, कुछ रिटर्न देखने को नहीं मिला। उसके बाद फिर से जंप इन डिलीवरी देखने को मिला है जो कि लगभग बोलेंगे तो उसमें भी जो एक गिरावट बनता हुआ दिखा है शेयर के प्राइस में। और एक दिन पहले का देखेंगे तो जंप इन डिलीवरी के साथ साथ जो है स्टॉक में एक तेजी भी देखने को मिला है जो कि 2% के आसपास है दोस्तों। प्रोमोटर्स के पास स्टेक बहुत ही कम है, रिलायंस कम्युनिकेशन के जो प्रोमोटर है उनके पास स्टेक कम, बहुत ही कम है। तो अभी इसको लेके थोड़ा और डिटेल में हम लोग देखेंगे यहाँ पे कि रिलायंस कम्युनिकेशन के कंपनी में क्या चल रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का जो रिलायंस कम्युनिकेशन के बारे में कुछ update. Company has low interest coverage ratio, the company has delivered a poor sales growth, over past five years. पांच साल से देखेंगे तो RELIANCE COMMUNICATION का जो सेल्स ग्रोथ है डाउन ही है। प्रोमोटर्स का जो होल्डिंग्स है बहुत ही कम है दोस्तों, जो कि 5.18% के आसपास है, मतलब प्रोमोटर्स के पास यहाँ पे जो कुछ खास स्टेक नहीं है। लाइबिलिटीज कंपनी का आप देख सकते हैं जो कि बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। Company has a high debtors of 193.66 days. Promoter holding has decreased over last three years. तो प्रोमोटर्स का होल्डिंग जो है लगभग तीन साल के अंदर बहुत ज्यादा कम किया है इन लोगों ने। और उसके बाद जो है कंपनी का अगर सेल्स ग्रोथ देखेंगे RELIANCE COMMUNICATION का, वो भी कुछ खास नहीं है। एंड जैसे कि पता है कि RELIANCE COMMUNICATION का जो है एजीआर ड्यूज वगैरह उसके चलते कुछ इश्यूज आ रहे हैं। जो भी स्पेक्ट्रम का है, स्पेक्ट्रम जियो ही जो है RELIANCE COMMUNICATION का जो स्पेक्ट्रम है वो जियो यूज कर रहा है। फिर भी RELIANCE COMMUNICATION का और जियो का मार्जर या फिर कब तक जो है ऑफिशियली वो डिक्लेयर होगा कि RELIANCE COMMUNICATION के जो भी एसेट्स है वो जियो खरीदेगा या फिर दूसरा कोई कंपनी खरीदेगा, उसको लेके कुछ अभी तक खास अपडेट नहीं आया। कुछ ना कुछ यहाँ पे जो है ऐसे आ रहा है जिसके चलते इसको जो है डिले किया जा रहा है या फिर डिले हो रहा है। तो RELIANCE COMMUNICATION के अभी जो यहाँ पे अपडेट देखने को मिला है दोस्तों, यहाँ पे जो अपडेट देखने को मिला RELIANCE COMMUNICATION के कंपनी को लेके, ये सब देखने के बाद हमें लगता है कि RELIANCE COMMUNICATION में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। फंडामेंटली कुछ खास कंपनी नहीं है। टेक्निकली अगर देखेंगे तो टेक्निकली जैसे कि हम लोगों ने बताया, फिर आपने भी देखा रहेगा बहुत बार स्टॉक में RELIANCE COMMUNICATION के शेयर में कुछ भी एक छोटा मोटा अपडेट आता है तो स्टॉक में अपर सर्किट लग जाता है, फिर नेक्स्ट डे देखेंगे तो उसमें जो है गिरावट बनता है, फिर लोअर सर्किट लगता है, फिर से इसमें जो है तेजी आता है अपर सर्किट लगता है। तो RELIANCE COMMUNICATION में ये सब चलता रहता है, RELIANCE COMMUNICATION शेयर में ये सब चलता रहता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि जैसे ही स्टॉक में एक तेजी आया तो आपने भी खरीदारी कर लिया, फ्रेश बाई कर लिया, RELIANCE COMMUNICATION का शेयर है इसलिए। तो ये सब जानना बहुत ही जरूरी है RELIANCE COMMUNICATION के स्टॉक को लेके। अगर आप शेयर खरीदते हैं या बेचते हैं दोस्तों, खुद से एक बार जरूर रिसर्च कर लीजिए। हम लोग ऐसा नहीं कह रहे हैं कि आपको RELIANCE COMMUNICATION का शेयर खरीदना है या फिर नहीं खरीदना चाहिए, खुद से एक बार जरूर रिसर्च कर लीजिए। तो दोस्तों वीडियो को यहाँ पे ही कंप्लीट करते हैं। वीडियो बनाने का मकसद यही था कि RELIANCE COMMUNICATION के शेयर में क्या चल रहा है, RELIANCE COMMUNICATION में क्या चल रहा है, एक छोटा सा वीडियो के माध्यम से वो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर किया जाए। आशा करते हैं जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।